सो किड्स अभी हम हिंदी की आर्ट इंटीग्रेटेड एक्टिविटी करेंगे। इसमें हमें क्या करना है? शब्दों की बारिश। मतलब ये देखिए क्लाउड्स हैं, बादल हैं और ये बारिश हो रही है। शब्दों की बारिश। यहाँ बहुत सारे शब्द दिए गए हैं जो अधूरे हैं। उन सब शब्दों को हमें पूरा करना है। चलिए पढ़ें तो यहाँ क्या लिखा है? शब्दों की बारिश। यहाँ शब्दों की बारिश हो रही है। जल्दी से इन शब्दों में सही मात्रा लगाकर इन शब्दों को पूरा करो और रंग भरो। सबसे पहले तो इस बादल के अंदर हम रंग भरेंगे। तो बादल किस रंग के होते हैं? बादल तो ब्लू कलर के होते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें ब्लू कलर भरना शुरू करेंगे। इधर से हम स्टार्ट करेंगे, स्लोली स्लोली धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे और इसके अंदर हम पूरा रंग भर देंगे। तो इस तरह से हमने इसमें बादल में, बड़े बादल में हमने रंग भर दिया। और अब क्या करेंगे? अब हम एक एक करके सभी शब्दों को पढ़ेंगे। सबसे पहले ये शब्द लिखा है त, और उसके आगे थोड़ा सा गैप है, क या तका तो नहीं होता। यदि हम इसमें ई की मात्रा लगा दें तो ये बन गया त की या तकिया। और पढ़ना इसे बहुत आराम से है। की की आवाज एकदम क्लियर होनी चाहिए। जहां भी छोटी की मात्रा लगाएं उसे बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। त की या तकिया। अगला क्या है? ये तो है लिफाफा। तो इसके आगे हमने लगा दी ली फा फा लिफाफा। और ये क्या है? चढ़िया। चढ़िया तो कुछ भी नहीं होता, तो हम इसको बना देते हैं ची।
डी, ड़ी, ची, ड़ी, या। यदि ये बिंदी नहीं होती तो ये होता ची, डी, या। और ये बिंदी लगी है तो ये बन गया चिड़िया चिड़िया। ओके, अब ये देखिए ये क्या है? कताब। कताब तो कुछ भी नहीं होता, किताब होता है। तो हम किताब। अभी ये दया दया ही दया एक वर्ड है। दया किसी के, किसी को, किसी के ऊपर हमें दया दिखानी चाहिए, गरीबों पे दया दिखानी चाहिए। भगवान हम पे दया करो, अब इस कोरोना की महामारी को दूर करो, मतलब कि हमारे पे शॉवर करो, अपनी, अपनी ब्लेसिंग्स की शॉवर करो, इसका ये मतलब है। दया बोलते हैं। अब दया को हमने बना दिया दिया। और दिया क्या होता है बताओ जल्दी से, जो दिवाली पे जलाते हैं। अब ये क्या है यहाँ पे, ये देखिए गलास। हम पानी किसमें पीते हैं, गलास में या गिलास में? गिलास में। अब मात्रा देखिए यहाँ लगनी चाहिए, मात्रा कहाँ लगेगी? पूरी ग के ऊपर, ग के यहाँ पे नहीं, ग के जहाँ पे ग पूरा होता है वहां पे लगाएंगे। अब ये क्या है? डाकिया। डाकिया होता है या डाकिया होता है? जो पोस्टमैन होता है उसको क्या बोलते हैं? डा की या, और इसके ऊपर लाइन लगा देंगे। और इसके बाद लास्ट बचा सतार। क्या वर्ड है? सी तार, सितार, और लाइन लगा देंगे सितार के ऊपर। सितार क्या होता है? एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है। सितार क्या होता है? म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को क्या बोलते हैं? सितार। तो आप सबने ये करने हैं अपने असाइनमेंट में। असाइनमेंट में कहा? पेज नंबर 186। ये सितार थोड़ा सा गलत हो गया, हम इसको रब करके ठीक से लाइन लगा देते हैं। Line should be straight. Okay, sitar. अब इसके बाद हमको क्या करना है? इसके बाद हमें करना है ये वाला काम। देखिए यहाँ लिखा है अक्षरों से दो दो शब्द लिखो। अब यहाँ कुछ शब्द अक्षर दिए गए हैं, क, ख, ग, घ, च और छ। हमें इनसे दो दो शब्द लिखने हैं। और दो दो शब्द कैसे लिखने हैं? जो शब्द सबसे छोटे होते हैं हमें वही लिखने हैं। मैंने आपको क्यों लिखनी है हम छोटे शब्द? क्योंकि उसमें हमारी मिस्टेक नहीं होगी और मिस्टेक नहीं होगी तो मार्क्स पूरे मिलेंगे। हम कॉन्फिडेंस जिसमें होते हैं हमें वही काम करना चाहिए। सो, क से हम क्या लिख सकते हैं? कप, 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 कप। और मम्मी मुझे थोड़ा कम खाना देना। क, म, कम। आप अपनी मर्जी के कोई भी दो शब्द लिख सकते हैं। जरूरी नहीं कि जो मैम ने बताए हैं वही लिखने हैं। आप कप, कम, कब, कमल, कलम कुछ भी लिख सकते हैं, but you should be very confident in that. अब है ख, ख से खत, ख से खत, ख से खरल, ख से खटमल, ख से खटपट, कुछ भी, कोई भी आप दो शब्द यहाँ लिखेंगे, इधर और इधर। अब ग से, ग से क्या क्या होता है? ग से गम, ग से गलत, कोई भी दो शब्द आप लिखेंगे। ग से गमला भी लिख सकते हैं, जो आपको इजी लगे। ग से गड़बड़ भी लिख सकते हैं। Any two words you will write, यहाँ पर आप लिखेंगे। घ से, घ से सबसे छोटा शब्द क्या होगा? घर, घट, कोई भी। ठीक है। च से चख, च से चल, च से चरण, च से चटपट। एनी टू, बार बार मैम बोल रही है, अपनी पसंद के कोई भी दो शब्द आप यहाँ लिखेंगे। आगे छ, छ से हमारी घर की क्या होती है? छत, छत होती है ना। छड़, जो लोहे की एक लंबी सी छड़।
और छ से छलक, ठीक है? तो आपको यहाँ पे अपनी मर्ज़ी के कोई भी दो दो शब्द लिखने हैं। अब हमारा ये वाला पेज हो गया जिसपे हमने ये शब्द लिखे, लेकिन इसको भी ब्लू कलर करना मत भूलिएगा। तो एक हम करके दिखाते हैं, बाकी आप अपने आप कीजिएगा। तो देखिए, इस तरह से हमने लिखने के बाद कलर किया है। आप लोग भी लिखने के बाद कलर करेंगे, अदरवाइज़ आपसे क्रेयॉन के ऊपर लिखा नहीं जाएगा। ठीक, इसके बाद क्या करना है हमने? इसके बाद हम एक पेज और करेंगे। सेम पेज है, वो कंटिन्यू है आगे, उसी पेज को हम कंटिन्यू करेंगे जो हम अक्षरों से शब्द लिख रहे थे। यहाँ पे क्या है? झ से झंडा, झ से झड़, झ से झगड़, झ से झटपट, ट से टब, ट से टरटर, ट से टहल, कोई भी दो शब्द। ठ से ठग, ठ से ठहर, ठ से ठक ठक, त से तब, त से तब से तबला बना। ये मैं लिख के आपको दिखा देती हूँ। अब देखिए, हमने लिखा त से तब, ठीक। अब इसमें इजी करने के लिए हम यहाँ लिख देंगे, दोबारा से यहाँ पे हम लिखेंगे तब ला, ता। देखो दो दो तब हो गए, है ना। और यहाँ हमने लिख दिया ला, तो ये क्या बन गया? तबला। ठीक है, तब तबला। ऐसे ही ये है थ, थ से थन, थ से थक, थ से थर्मस। देखा, इसी तरह से आप और कोई शब्द भी लिख सकते हैं। ये है द, द से टेन को क्या कहते हैं? द से दस, दस बोलते हैं ना। और द से दमकल, जो आग बुझाने की गाड़ी होती है। द से दमक। और ये क्या है? ध, ध से धक धक। हमारा दिल क्या करता है? धक धक। और ध से दिल क्या करता है? धक धक धड़कता है, धड़क। चलिए हम ध से भी दो शब्द आपको लिख के बताते हैं। तो ध से ध, ड, क, धड़क। और देखो इसके ऊपर लाइन नहीं आएगी। अब दोबारा से फिर हम धड़क लिखते हैं। ध, ड, क। इसको एक शब्द और बना दें धड़क लिखने के बाद। धड़ कन। देखा, धड़क दोनों, धड़क धड़क और न लगा दिया धड़कन। और धक धक भी हो सकता है। आप आप धड़क और धड़कन और धक धक कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है? तो ये काम आप करके अपनी टीचर को भेजेंगे। और जब ये वाला आर्ट इंटीग्रेटेड वाला काम करेंगे, ये अपने सामने रख के फोटो खींचेंगे और मैम को भेज देंगे। Okay, do this and send to your teacher.